को पाउड बाई टेक्नो लेकिन विधन सब चुनाव में हर्याणा में गडबंदन की कोशिशे नकाम हो गई एक सीट लेफ्ट को देखकर बता नेता प्रतिपक्ष राहूल ने सबको साथ लेकर चलने का संदेश दे दिया लेकिन दूरियां बढ़ती दिख रही है हर्याणा के प्रभारी अर्जे माकन का ये जवाब सुनिए आमाद्मी पार्टी हर्याणा की सबी सीटों 90 सीटों पर चनाम लट रही है लेकिन कॉंग्रिस जिकर तक नहीं करना चाती है हर्याणा के मुख्य प्रवेक्षक अशोक गहलोत ने भी मामली पर चुपी साथ रखी है इधर दिल्ली में केजरिवल के स्तीफे की पेशकर्ष के सवाल पर भी महिला कॉंग्रिस के अद्यक्ष अलकाल लामा ने भी पार्टी लाइन का हवाला दे कर बात को टाल दिया कुल मिला कर सिया ससीदी है केंद्र में मोदी के खिलाब इंडिया गडबंदन एक जुट है राज्य में मजबूरी में आमनी सामने आना पड़ा तो परदादारी रहेगी आमादी पार्टी के मुख्या अर्वंद के जुवाल ने दो दिनों में दिल्ली के मुख्यमंत्री पत से इस्तिफा देने का कल ऐलान किया सियासी सरगर्मी के बीच अर्वंद के ज़वाल किस फैसले पर अन्ना हजारे ने अपनी प्रतिक्रिया दी है मैं पहले से बता रहा था है, राजनिती में नहीं जाना समा से भी अन्ना हसारे ने ये बाते तिर्दी के सिम अर्विंद के जिरिवाल के लिए है अन्ना ने कहा कि उनके दिल में क्या है उन्हें नहीं बता कही साल बाँ हम लोग साथ में थे वो टम बार बार माई कह रहा था कि राजनितिय में नहीं जाना समा सेवा अपने जुवन में आनम देदी आनम में डुबर रहां लेकिन उसके दिल में नहीं बात आई नहीं दरसल दिल्ली के सीम ने दो दिनों में स्तीफा देने कैलन किया है इस बीच मनीशी सोधिया के घर पर केचिरिवल के स्तीफिक को लेकर अंतिमरनीति को लेकर दूसरी बैठक होई केचिरिवल से विधान सबा स्पीकर राम निवास गोईल ने भी मुलाकात की खबर है कि दिल्ली में महराश के साथ विधान सबा चुनाफ कर आए जाने की भी केचिरिवल मांग करेंगे इस पर सियासत गर्म हो गई है स्पीकर ने कहा कि विधान सबा 17 सितंबर में ही बुलाए जाएगा लेकिन दिल्ली का अगला सियम कौन होगा इस पर टर्चर नहीं हुई